यह जगत सारा क्षणिक है और आत्मा एक नित्य है। आत्मा का अनुभव बस एक मात्र नित्य है। चैतन्य स्वभावी भगवान आत्मा अनादि अनंत शुद्ध चैतन्य मात्र है, ज्ञान मात्र है। मैं शुद्ध चैतन्य मात्र, ज्ञान मात्र भगवान आत्मा हूँ। प्रति समय यह जागृति बनी रहे। इस जागृति का नाम धर्म है। देह की प्रत्येक क्रिया के काल में और विकल्पों के बहते प्रवाह के काल में ज्ञानी को प्रति समय यह जागृति रहती है कि मैं चैतन्य तत्व इस देह की किसी भी क्रिया में और विकल्पों के बहते प्रवाह में कहीं भी मिला नहीं हूँ, ऐसा शुद्ध चैतन्य तत्व मैं हूँ। प्रति समय स्वयं की शुद्ध चैतन्य सत्ता का बोध आत्म जागृति ही धर्म है। चैतन्य तत्व की स्व संवेदन प्रत्यक्ष निर्विकल्प अनुभूति होते ही अत्यंता भाव तो समझ में आता ही है, अतद्भाव भी समझ में आ जाता है। एक द्रव्य का दूसरे द्रव्य में अभाव है, यह तो समझ में आ जाता है, मगर एक गुण का दूसरे गुण में भी अभाव है, ऐसा अतद्भाव भी समझ में आ जाता है। कैसा ये स्वतंत्र वस्तु स्वरूप है कि जिस समय आत्मा की निर्विकल्प अनुभूति हुई और श्रद्धा यथार्थ हुई, श्रद्धा सम्यक्त्व रूप परिणमित हुई, उसी समय मोक्ष न हो गया, उसी समय केवल ज्ञान न हो गया, उसी समय पूर्ण वितरागता न हुई। वह इस बात को बताता है कि श्रद्धा का परिणमन स्वतंत्र है और ज्ञान का परिणमन स्वतंत्र है, चारित्र का परिणमन स्वतंत्र है। प्रत्येक गुण का परिणमन स्वतंत्र है और उस गुण की, उस गुण की पर्याय की उस समय की योग्यतानुसार है। जब एक गुण का परिणमन दूसरे गुण में कुछ नहीं कर सकता, जब सम्यक दर्शन केवल ज्ञान ला नहीं देता, जब सम्यक दर्शन पूर्ण वितरागता ला नहीं देता, तो फिर ये देह के अनंत परमाणु मेरे ज्ञान का कारण कैसे बनेंगे? जब धर्म का मूल सम्यक दर्शन केवल ज्ञान का कारण नहीं बन सकता, तो ये पांचों इंद्रियों के परमाणु पूर्ण ज्ञान के कारण कैसे बनेंगे? यह जानकर के ज्ञान के स्वरूप की महिमा आती है और देह के परमाणुओं की महिमा घटने लगती है, मिटने लगती है, और तब से लेकर के देह का पड़ोसी होता है।
चैतन्य परमात्मा स्वरूप, ज्ञान स्वरूप में भगवान आत्मा हूं। और ये ज्ञान स्वरूप भगवान आत्मा देह से अस्पर्शी है, विकल्प से अस्पर्शी है। जब इस ज्ञान स्वरूप भगवान आत्मा का अनादिकाल से कोई बुरा न कर सका, कोई भला न कर सका, तो अब ये राख की दीवार के अनंत परमाणु मेरा बुरा क्या करेंगे। इसलिए देह का निरीक्षण करते हुए ये विचार करे कि देह को किंचित भी शत्रु मानने की जरूरत नहीं है। सिर्फ यह जागृति कि जो ज्ञान के निकट नहीं आ सकता है, जो ज्ञान की स्पर्शना तक नहीं कर सकता है, ऐसा ये देह, ऐसे ये पांचों इंद्रियों के परमाणु आत्मा के ज्ञान का कारण कैसे होंगे। यह समझ करके यथार्थ सिद्धांत का ज्ञान होता है। यह समझना ही समस्त आगमों को समझना है कि मैं ज्ञान स्वरूप चैतन्य परमात्मा ज्ञान मात्र हूं, इसके आगे कहीं नहीं जाना, यहीं पर ही ठहरना। मैं ज्ञान मात्र हूं, मैं ज्ञान मात्र हूं। यह ज्ञान, यह ज्ञान इंद्रियों में से आया नहीं है और इंद्रियों को छूते हुए परिणमित हुआ नहीं है, क्योंकि इस ज्ञान के परिणमन में ज्ञान का स्वयं का ही बलिदान है, इंद्रियों का कुछ भी बलिदान नहीं है। इसलिए तो चश्मे की भांति आंख भी ज्ञानी को ज्ञान के परिणमन से दूर दिखाई देती है। इसलिए तो ये सारा देह ज्ञानी को जगत के अन्य पदार्थों की भांति दूर दिखाई देता है, बस अंतर नहीं दिखता। ये ज्ञान की अनुभूति में अंतर में वह व्यस्त रहता है और खुली आंखों से भले ही जगत जानता हो, मगर जगत को जानने के काल में अंतर में इस भाव से भरा हुआ है, इस समझ से भरा हुआ है कि पेड़ के पत्ते जैसे पीले हो गए हैं, ऐसे ही यह देह भी पीला हो गया है। कभी ये पेड़ के पत्ते हरे थे, कभी यह देह स्वस्थ था, सुंदर था, मगर जैसे वहां पत्ते बैर बिखेर हुए, ऐसे ही इस देह को देखता है और इस देह के परमाणुओं को भी ऐसे उड़ता हुआ देखता है।
पता चलता है ये सांसें जो चलती है उन सांसों का चलना और पत्तों का ये उड़ना ऐसा ही लगता है जैसे कुछ अंतर नहीं है। मौन अनुभूति, बिना किसी स्पष्टीकरण के, बिना किसी चर्चा के, बिना किसी वाद विवाद के, बिना किसी उलझन के, भीतर में और गहराई में गहराई में गहराई में जाते जाए तो आपको भी ये अनुभव होगा कि सार इसी में ही, समस्त पुराणों का सार यह है, समस्त शास्त्रों का सार यह है, समस्त सिद्धांतों का सार यह है कि मैं चैतन्य स्वयं ही समय सार हूं, मैं चैतन्य तत्व स्वयं ही प्रवचन सार हूं, मैं चैतन्य तत्व स्वयं ही नियम सार हूं, मैं चैतन्य तत्व सारे जगत का सार हूं। ये सार का बोध हो जाए तो समस्त शास्त्रों को समझ लिया। एक एक करके शास्त्रों को पढ़ करके आज तक कोई तृप्त नहीं हुआ है। जैसे भोजन को पेट में डाल करके भूख मिटती नहीं है, और खाओ और खाओ, ऐसे ही शास्त्रों का ज्ञान भी ऐसा ही है। और पढ़ो और पढ़ो और पढ़ो। पढ़ने में बुराई नहीं है, पढ़ने का जो रस है वह रस खतरनाक है। वह रस उस विषय की वासना की तरह है। ज्ञानी को भी पढ़ने का भाव आता है, मगर अंतर में जलन होती है कि अरे ये साक्षात जो चैतन्य सत्ता, ये साक्षात जो सरस्वती, ये साक्षात जो लक्ष्मी, ये साक्षात ये चैतन्य परमात्मा, उसे छोड़ करके मैं शास्त्रों के पन्ने को खोलने कहाँ गया। ये विकल्प आता है, ये विकल्प आता है कि जलन होती है। यद्यपि उस जलन को भी वे अपने से दूर देखते हैं, उदय का परिणाम देखते हैं, मगर शास्त्रों में कहीं पर भी सार नहीं है। सार सत्ता में है, कागजों में नहीं है, अक्षरों में नहीं है, वाणी में नहीं है। फिर मैं क्यों बोल रहा हूं? इसलिए क्योंकि ये सुनना भी तुम बंद करो और फिर उस स्वरूप में लीन हो जाओ। ये सुनना भी एक दिन तुम्हारे लिए थकान पैदा करने वाला हो जाए, मगर भाव से जिसने सुना उसको थकान भी लगेगी और अंतर में डुबकी भी लगेगी। मगर जिसके भीतर में अंतर से भाव ग्रहण नहीं हुआ है वह सिर्फ सुनने के लिए सुनेगा। आज मुनिवर रामसिंह उस पुराण के बारे में कहते हैं, उस सिद्धांत के बारे में कहते हैं जिसे समझने में हमने सबसे बड़ी भूल कर दी है। आज तक जितने भी शास्त्रों को हमने पढ़ा है, जितने भी पुराणों को पढ़ा है और पुराणों के जो जो भी अर्थ हमने निकाले हैं, उनमें से वह मौन का भाव तो आज तक ग्रहण नहीं हुआ। जिन्होंने भी ये शास्त्रों का विवेचन किया है, जिन्होंने भी शास्त्र बनाए हैं, उन्होंने किस किस प्रकार से वस्तु स्वरूप का निरूपण करने की बजाय किस तरह से अपने मत को जोड़ा है, अपने अभिप्राय को जोड़ा है, और इस दुनिया की हालत आज क्या हो गई है। मुनिवर रामसिंह इस 126 नंबर के पाहुड दोहा में उस सिद्धांत स्वरूप चैतन्य परमात्मा का वर्णन करते हैं, उस साक्षात पुराण स्वरूप परमात्मा का वर्णन करते हैं। सिद्धांत कौन है? ये स्वयं सिद्ध चैतन्य परमात्मा, ये स्वयं ही सिद्धांत है। सिद्धांत को समझ जाओ, सिद्धांत को समझ जाओ। मैं स्वयं सिद्ध परमात्मा हूं, जिस सिद्ध के आश्रय से ही संसार का अंत होता है, जिस सिद्ध के आश्रय से संसार का अंत हो वही सिद्धांत है। जो सिद्ध होकर के लोक के अग्रभाग पर विराजमान हो वही सिद्धांत है, जिसमें कोई पक्षपात नहीं होता। सिद्धांत उसे ही तो कहते हैं जिसमें पक्षपात नहीं चलता। पानी है वो 100 डिग्री पर गर्म होगा तो वो हवा हो जाएगा। अब उसे हिंदू गर्म करे या मुस्लिम गर्म करे, इसे सिख गर्म करे या फिर कोई ईसाई गर्म करे, क्या फर्क पड़ता है? क्योंकि पानी का स्वभाव है, वस्तु का जो स्वभाव है, उस स्वभाव को किसी संप्रदाय के साथ में जोड़ करके उस वस्तु स्वरूप की जो निरूपणा में कहीं ना कहीं मिलावट की है, उसका आज विश्लेषण होगा। आज का ये सत्संग तुम्हारे कान में यदि कीड़े हो तो उस कीड़े को बाहर निकाल देने वाला होगा, मगर इस सत्संग को सुनने से पहले तुम्हारे कान में जो मैल भरा है उस मैल को तो निकाल दो, जिससे तुम सुन सको। मुनिवर रामसिंह यहां उस प्रकार से वर्णन करते हैं कि सदियों सदियों से ये जो निरूपणा हुई है, ये जो सिद्धांत की प्ररूपणा हुई है, ये जो पुराण के बारे में जो कुछ भी कहा गया है, उसमें असली सार जो था वह सार तो एक और रह गया और व्यर्थ की लड़ाइयां शुरू हो गई, व्यर्थ के भेद भाव ये शुरू हो गए, व्यर्थ के पक्षपात शुरू हो गए। इनमें से किसी ने भी सत्य स्वरूप को समझा नहीं, जिसे हम हिंदू कहते हैं। हिंदू में भी जो राम की कथा करता है वो कृष्ण के गुणगान नहीं गा सकता, जो कृष्ण की कथा करते हैं वो राम के गुणगान नहीं गा सकते। आज भारत देश में ऐसे लोग हैं, तुम यूट्यूब पर सर्च करना, धार्मिक व्यक्ति होकर के जो राम को मानता है और कृष्ण को न माने, कृष्ण को मानता है वो राम को न माने, और जब राम और कृष्ण को अंदर अंदर नहीं मान सकते तो वह तो अल्लाह और खुदा को वो तो कैसे मानेगा। मैं नहीं कहता कि तुम राम को मानो या अल्लाह को मानो या खुदा को मानो, मैं ये कहता हूं कि अहंकार और आग्रह के कारण ही हम सत्य को पाने से वंचित रह गए। आज इस दुनिया की हालत बहुत खतरनाक है और भारत की तो और ज्यादा खतरनाक है, क्योंकि भारत देश में जो अभी हालत है ये अभी की नहीं है, ये सदियों सदियों पुरानी है। ये जितना पुराना भारत का इतिहास है, ये इतिहासों से चली आ रही ये कहानी है। दुनिया में सब जगह जिन जिन देशों में जिन जिन लोगों के साथ में मैं मिला हूं, वहां की संस्कृति को देखा, वहां के ग्रंथों का अध्ययन किया, वहां के लोगों को मैं मिला, वहां का भूतकाल में जो इतिहास था उस इतिहास को पढ़ा। सबसे ज्यादा खतरनाक इतिहास भारत का है, क्योंकि पूरी दुनिया में एक पक्षपात है, वो पक्षपात है एक वर्ग का, वर्ग का क्लासिफिकेशन। मगर भारत में सिर्फ वर्ग ही नहीं है, भारत में वर्ण भी है। ये वर्ण की व्यवस्था भारत के अलावा दुनिया में किसी देश में मुझे देखने को न मिली। वर्ग थे, वर्ग अलग है और वर्ण अलग है। वर्ग उसे कहते हैं कि आज कोई व्यक्ति धनवान है और कोई निर्धन है तो वो वर्ग है, और वर्ग में ऊंचा नीचा ऐसा भेद है, वो सारी दुनिया में सब जगह है। कोई करोड़पति है तो कोई लखपति, कोई हजारपति और बिल्कुल कोई भिखारी, ये वर्ग हो सकते हैं, मगर वर्ण के जो भेद है वो भारत की उपज है। वो भारत देश में ये वर्ण पैदा हुए हैं, ये दुनिया के किसी भी देश में नहीं थे। और इससे खतरनाक क्या हुआ कि जो मोक्ष का जो मार्ग था, उस मोक्ष के मार्ग का क्या हाल हुआ, उसे तुम गहराई से आज समझना। यदि तुम निष्पक्ष होकर के इस स्वरूप को समझोगे तो मैं दुनिया के कुछ देशों के दृष्टांत तुम्हारे सामने प्रस्तुत करूंगा। वर्ग इतने खतरनाक नहीं है जितने वर्ण खतरनाक है। क्यों? क्योंकि आज जो व्यक्ति धनवान है, कोई व्यक्ति निर्धन है, तो ये ऊंचा वर्ग और ये नीचा वर्ग। मगर कोई व्यक्ति यदि धन इतना कमा ले तो वो धनवान हो सकता है, कोई व्यक्ति धन गवा दे तो वो निर्धन हो सकता है। वर्ग उसे कहते हैं कि जिसे एक भव में ही कोई ऊंचे से नीचे चला जाए, कोई नीचे से ऊंचा चला जाए। मगर भारत देश में ऐसी वर्ण की व्यवस्था है कि जन्म से लेकर मरण तक वो ना ऊंचे से नीचा जाएगा, वो ना नीचे से ऊंचा जाएगा, वो आजीवन नीचा नीचा ही रहेगा, ऊंचा ऊंचा ही रहेगा। इसे कहते हैं वर्ण। और ये खतरनाक है। जिस देश में महावीर भगवान जैसे महापुरुष हुए, जिस देश में राम जैसे महापुरुष हुए, उस देश में ये हाल। धन्य भागी है हम, मुनिवर रामसिंह का पाहुड दोहा इस वजह से लिया है कि समस्त आग्रह से मुक्त होकर के जो स्वरूप को समझता है। आज पंडित भी गद्दी पर बैठ कर के वर्ण की व्यवस्था का भेद करता है, वो अपने को अधिकारी कैसे मानेगा? एक ओर से अंश ने पानी की बूंद में परमात्मा है और यहां पर ब्राह्मण है, क्षत्रिय है, वैश्य है, शूद्र है। ये वर्ण की व्यवस्था अत्यंत खतरनाक है। और जिन जिन पुराणों में ये वर्ण का भेद और वर्ण की व्यवस्था है, उन पुराणों का भी पंडित अनुगमन करता है, उसका भी अनुसरण करता है और उसी को दिन रात हाथ जोड़ता रहता है। बहुत खतरनाक हालत है ये भारत देश, जिसमें हम कहते हैं कि यहां पर बिन सांप्रदायिकता है, यहां धर्म निरपेक्ष है, मगर मुझे किसी भी दृष्टिकोण से यह देश धर्म निरपेक्ष नहीं दिखाई देता। क्योंकि यहां कोई व्यक्ति यदि नौकरी लेने जाता है तो नौकरी के फॉर्म में भी ये लिखा जाता है तुम्हारा धर्म कौन सा है, जरूरत क्या है, तुम्हारा धर्म कौन सा है, यहां व्यक्ति आया है या उसका धर्म आया है। मगर नौकरी के फॉर्म में धर्म, उसका आदमी होना पर्याप्त है। यहां जो दिन रात मेहनत करेगा, यहां जो कागज पर लिखेगा या फिर यहां कुलाड़ी लेकर के जो खोदेगा, वो जैन और हिंदू और मुस्लिम नहीं होगा, वो आदमी होगा। मगर फिर भी ये बिन सांप्रदायिक भारत देश में ये हाल है। बच्चे को यदि स्कूल में एडमिशन देना है, वहां पर भी ये पूछा जाता है, वहां पर भी फॉर्म में लिखो कि तुम्हारा धर्म कौन सा है। हर जगह जहां जहां गए वहां पर बस, यहां पर जनसंख्या पॉपुलेशन का काउंटिंग होता है ना, भारत देश की पॉपुलेशन कितनी है, तो उस पॉपुलेशन की गिनती के लिए भी जब घर पे आते हैं लोग, उसमें पूछते हैं आपका धर्म कौन सा है। जब पूरे देश को बिन सांप्रदायिक देश के रूप में घोषित करते हो, जब कहते हो कि इस देश में कोई धर्म संप्रदाय जैसा पक्षपात नहीं है, तो फिर ये लिखाने की और आंकड़े तैयार करने की जरूरत क्या है? और जब तक ये आंकड़े रहेंगे इस देश में धर्म नहीं हो सकता, किसी भी देश में नहीं हो सकता। ये आंकड़े से मुक्त होना होगा। मैं आपसे कहता हूं, सरकार इस आंकड़े से मुक्त हो या न हो, हम इस स्वरूप को समझ ले कि इस संप्रदाय से मुक्त हो जाए। और चैतन्य तत्व जो मिला है पर्याप्त है। कल जो मैंने आपसे कहा था कि दुनिया को रोकना हमारे हाथ में नहीं है, मगर भारत देश की हालत इतनी खतरनाक है, यहां पर वर्ग ही नहीं, यहां वर्ण है। वर्ण उस जगह पर बिठा दिया। वर्ग का मतलब है क्लासेस, क्लासिफिकेशन, और वर्ग का बहुत ही खतरनाक रूप है ये वर्ण है। वर्ण माने फ्रोजन क्लास, जो कभी चेंज नहीं होगा। फ्रोजन क्लास माने वो बस दब गया, फिट हो गया, अब कभी चेंज नहीं होगा। ब्राह्मण मरने मरते दम तक वो ब्राह्मण ही रहेगा, और शूद्र वो मरते समय तक शूद्र रहेगा। और गांधी जी कहते थे कि बस सभी को समान मानो, हरिजनों को भी, हरिजनों को भी ऊंचा अधिकार दो, भंगी को भी ऊंचा अधिकार दो, हरिजनों को ऊंचा अधिकार दो, भंगी को ऊंचा अधिकार दो। हरिजन और भंगी को भी उस ब्राह्मण के मंदिर में प्रवेश दो। गांधी जी की बात बहुत अच्छी लगती है। गांधी जी कहते हैं कि हरिजनों को ऊंचा अधिकार दो, भंगी को ऊंचा अधिकार दो। मगर मैं ये कहता हूं हरिजन को हरिजन ही निकाल दो, भंगी को भंगी के रूप से निकाल दो, एक आदमी रह जाए, और वो ब्राह्मण को ब्राह्मण से रूप से निकाल दो, वह आदमी हो जाए। यहां पर सब समान। जहां चैतन्य का यह मार्ग मिला है भगवान, तो इन संप्रदायों में, इन पुराणों के आधार पर, उन सिद्धांतों के आधार पर यह पक्षपात क्यों? ये चैतन्य ही सबसे बड़ा सिद्धांत है और चैतन्य परमात्मा ही सबसे बड़ा पुराण है। यहां कोई दूसरा पुराण नहीं। सारी दुनिया में परिवर्तन आया, भारत में नहीं आया। रोम बदल गया, इजिप्ट बदल गया, सीरिया बदल गया, इतने देशों में परिवर्तन आया, मगर भारत देश में नहीं आया। बिल्कुल ही जैसा है ऐसा, बरसों बरसों से यही चल रहा है।
कोई मानता है मैं जैन हूं, कोई मानता है मैं हिंदू हूं, कोई मानता है मैं मुस्लिम हूं। महावीर भगवान के काल में तो वहां ये पक्षपात नहीं था ना कि कोई हिंदू कोई मुस्लिम, तब तो सारा देश जैन था ना। जैन नहीं था, ये जैन तो फिर हमने संप्रदाय में डाल दिया। भगवान की वाणी सुनने सब जाते थे पक्षपात के बिना। उस समय ये जैन और हिंदू, उस समय ये श्वेतांबर और दिगंबर, ये जन्म के कारण ये पक्षपात नहीं थे। चमड़े के कारण ये पक्षपात कैसा? इसलिए परम कृपालु देव का अहोभाव आता है, परम कृपालु देव की महिमा आती है। भारत देश जो इतने बरसों तक गुलाम रहा, उस गुलामी के पीछे ये वर्णवाद सबसे बड़ा कारण था। इस वजह से, क्योंकि शूद्र जो है उस शूद्र को कोई फर्क नहीं पड़ता दिल्ली में कौन बैठा है, क्योंकि जो पूंजीपति है, भारत का पूंजीपति हो या फिर ब्रिटेन का पूंजीपति हो, उस शूद्र को क्या लेना देना। इसलिए भारत के पूंजीपति और ब्रिटेन उसके बीच में यदि लड़ाई हो तो शूद्र जाने से कोई लेना देना नहीं, क्योंकि वहां पर मेरे को जाना ही नहीं है, वो मेरी बात नहीं है। इतना पक्का है कि मेरे को दिल्ली की गद्दी पर नहीं बैठना है तो मैं लड़ाई में काई को जाऊं। जिसको हमने संप्रदाय के नाम पर धर्म को बांटा है, ये दिगंबर दिगंबर, श्वेतांबर श्वेतांबर, स्थानकवासी डेरावासी, तेरापंथी बीसपंथी का ठेका रखा है, इससे मुक्त होना होगा। और तुम्हारे जैसे कुछ ही विरले ऐसे विचारशील व्यक्ति इसका यदि समर्थन करे कि चैतन्य के अलावा और कुछ नहीं, तो अभी भी कुछ हो सकता है। हे ज्ञान दीपक, इसी वजह से इस सत्संग का, इस साधना का आयोजन हुआ है कि हम समस्त आग्रह से, पक्षपात से मुक्त हो जाए। हम तरह तरह के जहर के ऊपर शक्कर का लेप न लगाए, भीतर में तो जहर ही है। शूद्र को और ब्राह्मण को मिला दो, कोई भेदभाव किए बिना मिला दो। मिला दो नहीं, ब्राह्मण और शूद्र को मिला दो नहीं। ब्राह्मण और शूद्र को मिला देने का मतलब क्या है? ब्राह्मण और शूद्र को मिला दो तो बस मामला साफ हो जाएगा। ब्राह्मण भी एक बीमारी है, शूद्र भी एक बीमारी है। दो बीमारी को मिलाना नहीं है, बीमारी मात्र को मिटाना है। ब्राह्मण और शूद्र को मिलाना नहीं है। ब्राह्मण ब्राह्मण न रहे, शूद्र शूद्र न रहे, और दोनों ही बस मैं शुद्धात्मा, मैं चैतन्य, बात खत्म हो जाएगी।
हम मिला करके भी दोनों को खड़ा रखना चाहते हैं, जिससे ये पक्षपात कभी न छूटे। इसी का नाम अहंकार है। और शूद्र को इस बात से सहमत करा दिया, जिन्होंने भी ये वर्ण की व्यवस्था तैयार की है, उन्होंने अच्छी तरह से ब्रेन वॉश कर दिया कि यदि तुम शूद्र हो तो उसके पीछे कारण है तुमने पूर्व भव में कोई पाप किया होगा। अब मनुष्य के रूप में पैदा हुआ, आंख खुली तब उसे पता भी नहीं था यहां हिंदू क्या है, मुस्लिम क्या है, जैन क्या है, मगर उसके दिमाग में ये पहले से ही डाल दिया होता है कि पूर्व भव में तूने ऐसे पाप किए थे, इसलिए तू शूद्र हुआ है। और फिर ये भी लोभ दे दिया कि इस भव में तू अच्छा काम कर तो अगले भव में ब्राह्मण बनेगा। तो इस आशा के बल पर ही फिर वो जिंदगी भर संतुष्ट हो जाता है, कोई बात नहीं, मैं इस भव में शूद्र हूं, अगले भव में ब्राह्मण तो होऊंगा नहीं। भारत देश में जो ये लोभ ही पैदा कर दिए हैं, अगले भव में ये हो जाओगे, अगले भव में तुम ये हो जाओगे, अगले भव में स्वर्ग मिलेगा। उस स्वर्ग के लोभ में ही तो लोग तपश्चर्या करते हैं ज्यादातर। धर्म तो उसका नाम है जहां लोभ नहीं है, जहां कर्म के कारण रोना धोना नहीं है। हे मुनिवर रामसिंह, आप न होते तो इस रहस्य को कौन खोलता कि चैतन्य परमात्मा ही सिद्धांत है और चैतन्य परमात्मा ही पुराण है। देखो, यदि ये बात मैं बोलता तो तुम्हें स्वीकार करने में तकलीफ होती, मगर ये मुनिवर रामसिंह सिद्धांत किसे कहते हैं और पुराण किसे कहते हैं, सिद्ध किसे कहते हैं, उसके बारे में 126वां दोहा पढ़ते हैं। सिद्धांत पुराण हिम वेय वडभुजंत हम नौ बंती आण देणव जाम गऊ तावड सिद्ध कहंती। हे वत्स, तू सिद्धांत को तथा पुराण को जान, उसके जानने से भ्रांति नहीं रहती। हे वत्स, जो आनंद स्वरूप में जम गए वे सिद्ध कहलाते हैं।
इसका अर्थ अज्ञानी ले लेता है, सिद्धांत को समझ और पुराण को समझ, माने पंडित हो जा। इसका किंचित भी अर्थ पंडित होने के साथ में नहीं है। सिद्धांत को समझ ले, ये जो चैतन्य सिद्ध स्वरूप, ये भगवान आत्मा है, इस भगवान आत्मा को समझ, द्रव्य की स्वतंत्रता को समझ, परमात्मा स्वरूप, परमात्मा स्वरूप, परमात्मा स्वरूप। और फिर यहाँ क्या हो रहा है, यही तो समझ में नहीं आता। मैं जब पाकिस्तान में था तो पाकिस्तान में मैं इतने लोगों को मिला हूं और ऐसे लोगों को मिला हूं जो लोग कहते थे कि हमारे दादा के दादा, हमारे दादा के पापा ये जैन थे और आज वे पक्के मुस्लिम हैं, लाहौर में, गुजरानवाला में। किसे, किसका खून तुम ऊंचा और नीचा कहते हो? उसके पिता का पिता का पिता का पिता का वो जो खून था वह खून उसके बेटे बेटे में यदि आया है तो जैन से यदि कोई मुसलमान पैदा हो गया तो मुसलमान से कोई जैन पैदा क्यों नहीं हो सकता? वास्तव में तो ना जैन से मुसलमान पैदा होता है, न मुसलमान से जैन पैदा होता है। अहंकार और आग्रह से कोई मुसलमान और जैन होता है। कोई माई का लाल मेरी श्रद्धा को डगा न सके। इसी का नाम चैतन्य की श्रद्धा है। पंडित इलाज करता है, पंडित कुछ न कुछ फ्लेक्सिबल, जैसे गाड़ी के नीचे स्प्रिंग होती है ना कि बम्प आएगा तो तुम्हें झटका नहीं लगेगा, उसके लिए स्प्रिंग रखते हैं। ऐसे ही हमने एक स्प्रिंग रखी है, जहां पर भी ऐसा लगे कि वहां पर अपने को बचाने का इंतजाम कर देते हैं। इतना खुल करके स्वीकार नहीं कर पाते कि मैं आदमी तू आदमी, मैं मनुष्य तू मनुष्य। छोड़ने इस बात को कि तेरा कुल कौन सा, तेरी जाति कौन सी, तेरा वर्ण कौन सा। इस तत्व ज्ञान को, इस चैतन्य की पुकार को, हे ज्ञान दीपक, जितना हो सके तुम सारे जग में प्रचार करना। कल का जो सत्संग हुआ और परसों का सत्संग हुआ, उस सत्संग को पूरा वर्ड टू वर्ड लिखा है। डॉक्टर साहब को और नयन जी को बहुत अच्छा लग गया। उन्होंने कहा कि यह सत्संग पूरा लिखना है वर्ड टू वर्ड और उसकी बुक प्रिंट करानी है। मैंने कहा कराओ, इस वाणी को पहुंचाओ।
जितने भी संप्रदाय के भेदों में लोग अटके हुए हैं, जितने भी शब्दों में अटके हुए हैं, उनसे हम मुक्त हो जाएं। ये ज्ञान दीपक मैं आपको जैसे देखता हूं, आप में से किसी ने भी कितने पुराण पढ़े? क्या आपने आदि पुराण पढ़ा, महापुराण पढ़ा, पांडव पुराण पढ़ा, पद्म पुराण पढ़ा, हरिवंश पुराण पढ़ा? कौन सा पुराण आपने पढ़ा? मैं जब तक जहां तक जानता हूं, आप में से बहुत से ज्ञान दीपकों ने देखा तक भी नहीं होगा। फिर भी मैं आप परमात्माओं से कहता हूं, जो समझने योग्य चैतन्य पुराण है तू समझ ले, क्योंकि तेरे पास में जिंदगी बहुत कम है। वो हजारों पन्ने पढ़ने के लिए तेरे पास जिंदगी नहीं है। तेरी आंखें अब शिथिल हो गई है। अब तू निराश होकर के इस देह से न निकले, उसके लिए तुझे कहता हूं कि तेरा कुछ भी नहीं लूटा है, क्योंकि जो स्वरूप को समझने के लिए जो बुद्धि चाहिए थी, ये भगवान तेरे पास में अभी है। स्वरूप को समझने के लिए जितनी इंद्रियों की शक्ति चाहिए थी, है तेरे पास। तू सुन सकता है, तू एक घंटे के लिए तो बैठ सकता है, तो तत्व विचार तो कर सकता है। हे ज्ञान दीपक, तेरे जैसा दीवाना मैंने देखा नहीं, नहीं तो तू सामने इतने दिन बैठता तक नहीं, भाग जाता तू। ये सुनकर कि यहां कोई दिगंबर नहीं चलता, श्वेतांबर नहीं चलता, यहां चैतन्य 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 चलता। बस बहुत मुश्किल है, सदियों सदियों से जो चला आ रहा है उस पर हथौड़ा मारना, उस पर प्रहार करना, माने दुनिया का शत्रु हो जाने जैसा है। मगर दुनिया का शत्रु कौन नहीं हुआ, कौन नहीं हुआ? पूज्य गुरुदेव श्री kanjiswami कितने कितने लोगों के शत्रु हुए थे, हुए थे या नहीं? मगर सत्य की निरूपणा में उन्होंने कमी न छोड़ी। शत्रु तो बहुत से लोगों के होंगे। बस मैं पूरी दुनिया में और क्या हो रहा है उसकी डिटेल में अब नहीं जाता, उनकी निंदा भी नहीं करता, अब छोड़ो। मैं अब तुमसे ये कहता हूं कि ये चैतन्य पुराण कैसा है, इसे पुराण क्यों कहा? क्योंकि सबसे पुराना है, इससे पुराना और कुछ नहीं। पुराण शब्द ही पुराने से बना है। जिसे हम पुराण कहते हुए पुराने नहीं है। वो तो तुम कहो कि 2000 साल पुराने, 1000 साल पुराने, या फिर तुम कह दो कि 5000 साल पुराने।
मगर उससे पुराना ये नहीं। न्यायक देव अनादि काल का है, इससे पुराना और कुछ नहीं। मैं चैतन्य परमात्मा ऐसा पुराना हूं, मेरे से महान एंटिक इस जगत में और कुछ भी नहीं है। ये चैतन्य एंटिक पर एक सत्संग होना चाहिए। मैं पुराना तत्व हूं और अब तक जिसे कुछ भी नहीं हुआ। घर में ऐसी एक भी वस्तु, कैसा अहोभाव आता है तुम्हें कि देखो मैंने एक मोबाइल खरीदा है, एक साल से उपयोग कर रहा हूं, उसमें कोई खरोच भी नहीं आई है, उसका रंग भी नहीं गया है। ये लैपटॉप जो मैं उपयोग कर रहा हूं ये दो साल हो जाएंगे, अभी तक इस लैपटॉप को कुछ भी नहीं हुआ। तो अहोभाव आता है। मगर ज्ञान की सत्ता ये चैतन्य परमात्मा को आज तक कुछ नहीं हुआ तो अहोभाव क्यों नहीं आता? ऐसा मैं पुराना हूं। द्रव्य दृष्टि से देखो तो मेरे से पुराना इस जगत में कुछ भी नहीं है, और पर्याय की दृष्टि से देखो तो नए से नया कुछ नहीं है, क्योंकि अभी पर्याय जन्म ही है, अभी पैदा हुई है। ये सिद्धांत है कि आत्मा का शरीर होता नहीं है, आत्मा और देह के बीच में अत्यंता भाव है। कैसे ये देखेंगे, कैसे ये समझे? दूसरों को समझाया नहीं जा सकता। भगवान तू समझ जा, तू समझ जा, बस तू समझ जा, तू समझ जा। ये सब मन के ही खेल है, विकल्पों के खेल है, मन के और विकल्पों के खेल है। बाजार में जो सब्जी बेच रहा है, फल बेच रहा है, क्या कोई क्षत्रिय बेचता है? क्या कोई ब्राह्मण बेचता है? मेरी नजर में तो आज तक ऐसा कोई दिखा नहीं क्षत्रिय होकर के बाजार में पानी पूरी बेचता हो, मगर किसी के हाथ की पानी पूरी खाता है, जाति पूछे बिना मुंह में डालता है, जीभ जलती है, पसीना टपकता है, फिर भी अच्छी है, वाह आह बहुत अच्छी है, बहुत अच्छी है। जहां इंद्रियों की वासना होती है वहां जाति, कुल, संप्रदाय, भेद, वर्ण, वर्ग कुछ नहीं दिखाई देता। और फिर भी हम धोखा देते हैं कि मैं धार्मिक हूं क्योंकि मैं ब्राह्मण हूं और वह शूद्र है। ये चैतन्य परमात्मा, इतना तो विवेक रख, इतना तो विवेक रख।
प्रत्येक आत्मा परमात्मा है, प्रत्येक आत्मा परमात्मा है। और बोल मत, उसे आदर दे, उसे भी सत्कार दे, और तुझे आनंद आएगा। जो दुख है वो दुख इसी बात का है, भेद के भाव का दुख है। जहां समानता है तो आनंद आएगा। तू चैतन्य परमात्मा, तू चैतन्य परमात्मा, तू चैतन्य परमात्मा, तू चैतन्य परमात्मा, जो मैं वही तो तू है। ऐसा अंतर से अहोभाव आए भगवान। और ऐसे लोगों की संगति में रहना आपसे कहता हूं क्योंकि पंडितों ने तुम्हारे दिमाग में आज तक ये डाल डाल करके ब्रेन वॉश किया है। यही हमें उस झंझट में जाना नहीं, समय बहुत कम है हमारे पास में। हमें तो स्वरूप को समझना है, हमें मुनि होना है, हमें निर्ग्रंथ होना है, हमें सांप्रदायिक नहीं होना है। इस देह के प्रति क्षण ये क्षीण होने की ये घटना अब एहसास होता है। मैं जिस देश में आया, जिस देश में ये जाति, कुल, पक्षपात, भेदभाव, जहां ऐसी राजनीति, कौन सा नेता, किसी नेता विशेष की मैं बात नहीं करता, जहां राजनीति है वहां खतरा है। थोड़े दिन पहले ही देखा ना, एक नेता किसी पार्टी में था और किसी पार्टी में चला गया। वेश्या भी इतनी जल्दी नहीं बदलती जितना नेता बदल गया। ऐसे देश में हम पैदा हुए जहां ऐसी राजनीति चल रही है, मगर फिर भी हम कितने धन्य भागी कि ऐसे माहौल के बीच में भी एक कोने में, इस जगत के एक कोने में, एक कोने में हमें परम कृपालु देव मिल गए, जो कहते हैं जाति वेशनो भेद नहीं कयो मार्ग। ऐसे कृपालु देव मिल गए, मिल गए न। मैं कहता हूं भगवान तुमसे कि सत्य के खोजी को ऐसे गुरु भी मिल जाते हैं। और गहराई से देखो तो सत्य के खोजी भी नहीं, जिसकी होनहार भली होती है उन्हें मिल जाते हैं। हो सकता है उस समय तो खोज भी न करता हो, मगर उसका काल पक गया था कि गुरु का योग उसे ऐसे मिल गया। जो ढूंढने पर भी दिया लेकर के ढूंढे तो भी न मिले, जो सूर्य की रोशनी से भी न मिले, क्योंकि सूर्य की रोशनी से कोई वस्तु मिलती है? वस्तु तो मिलती है यदि आंख हो और आंख खुली हो।
अकेली सूर्य की रोशनी क्या करेगी? हे परम कृपालु देव, आप हमें मिले। हे मुनिवर रामसिंह, आप ही पुराण हैं, आप ही सिद्धांत है, क्योंकि आपने मुझे पुराण कहा, आपने मुझे सिद्धांत कहा। पुराण को जानने से जानने से भ्रांति नहीं रहती। सिर्फ शास्त्रों के पन्ने को जानने से भ्रांति नहीं रहती, नहीं, वहां से तो फिर संप्रदाय खड़े हो जाते हैं, क्योंकि जो भी जानेगा वो अपनी बुद्धि से पकड़ेगा। समय सार तो सभी ने पढ़ा था न। आज भारत देश में जितने भी दिगंबर संप्रदाय है, उनके भी जितने भेद के भेद है, उन्होंने समय सार नहीं पढ़ा। आज पूज्य गुरुदेव श्री kanjiswami को मानने वाले लोग, उन्होंने तो गुरुदेव के मुख से समय सार पढ़ा नहीं, फिर इतने पक्षपात क्यों हो गए? क्योंकि अपनी मति कल्पना से जाना है। जब तक आत्मा को कोई नहीं जानता, तब तक कितना भी शास्त्र के पन्ने को घुला मिला करके पी जाए तो भी कुछ नहीं होगा। ये वत्स जो आत्म स्वरूप में जम गए वे सिद्ध कहलाते हैं। कैसा ये स्वरूप है? आत्म स्वरूप में जो जम गए हैं वे सिद्ध कहलाते हैं। atmasiddhi शास्त्र की परम कृपालु देव रचना करते थे, तो atmasiddhi शास्त्र की रचना में डेढ़ घंटे तक तो उठे नहीं, बाकी कोई प्रवृत्ति नहीं, लिखने में ही व्यस्त थे। ये तो atmasiddhi शास्त्र था न, पुद्गल था, जड़ था, जड़ संबंधी विकल्प था, विकल्प भी जड़ था। ऐसी स्थिति में भी उनके अंतर में इतनी एकाग्रता थी। अब जरा विचार करो कि शास्त्र लिखते लिखते इतनी एकाग्रता हो, तो फिर उस आत्मस्वरूप में लीन हो जाए तो कितना अहोभाव हो। लिखने लिखने में, लिखने लिखने में इतने मस्त हो जाए। वो तो शास्त्र है ना, शास्त्र में इतनी एकाग्रता हो सकती है तो आत्मा की एकाग्रता कैसी होगी?
pandit todarmal जी महापंडित थे, पंडितों के पंडित थे। मैंने सुना है उनके बारे में कि वे एक शास्त्र लिख रहे थे और शास्त्र लिखना जब पूरा हुआ तो मां को कहा कि मां आज आपने नमक क्यों नहीं डाला भोजन में? मां ने कहा मैंने तो छह महीने से नमक डालना बंद कर दिया है। बोले तुझे आज पता चला? बोले हाँ, आज मेरा शास्त्र पूरा हुआ लिखने का। ये शास्त्र लिखने में इतने व्यस्त थे कि पता ही नहीं चला कि भोजन में नमक छह महीने से नहीं डाला जा रहा। ये एकाग्रता। कुछ लोग कहते हैं वो मोक्ष मार्ग प्रकाशक था, मगर मोक्ष मार्ग प्रकाशक नहीं था, क्योंकि मोक्ष मार्ग प्रकाशक तो पूरा ही नहीं हुआ। हो सकता है सम्यक ज्ञान चंद्रिका हो, मगर मेरा आपसे ये कहना है कि विकल्पात्मक, विकल्पात्मक जो आगम को लिखना, शास्त्र को लिखना, उसमें इतनी एकाग्रता हो कि रसनेन्द्रिय का विषय जिसका पता नहीं चलता, जिसकी सबसे ज्यादा हमारी गुलामी है। आज एक दिन के लिए भी थोड़ा कम नमक हो तो कितना भी गहराई में प्रवचन सुना हो भूल जाते हैं कि आज प्रवचन में क्या आया था। तुरंत पत्नी को कहते हैं क्यों, कहाँ खो गई थी? वो तो कहीं नहीं खो गई थी, तू जो सत्संग में कहीं खो गया था, अब उसका क्या हुआ, उसकी बात करना। थोड़ा सा नमक सब्जी में कम आ गया। पुराण पुरुष में जो लीन हो गए हैं वे सिद्ध है। बस हमारी ऐसी लीनता हो भगवान, हम उस स्थिति तक पहुंचे कि जहां पर हमें कोई संप्रदाय से लेना देना नहीं है, कोई बाहर के पुराण से लेना देना नहीं है, बाहर के प्रकृति के ये सब सिद्धांत, विज्ञान के जो सिद्धांत, वे भी सब जगह लागू कहाँ होते हैं, घटित कहाँ होते हैं। न्यूटन का ग्रेविटेशन का सिद्धांत है वो अग्नि में लागू ही नहीं होता। वो तो एप्पल था, वो पेड़ से नीचे गिरा था, मगर ज्योति तो नीचे से ऊपर ही जाती है, उसे कोई ग्रेविटेशन से लेना देना नहीं। विज्ञान के सिद्धांत है, वो सिद्धांत कल के सिद्धांत आज बदल जाते हैं।
और एक बात है कि विज्ञान जिन सिद्धांतों की खोज करता है वो खोज एक बार ही करनी पड़ती है, बार बार नहीं करनी पड़ती। जैसे एडिसन ने खोज की, थॉमस अल्वा एडिसन ने बिजली के बल्ब की खोज एक बार की, 700 बार निष्फल गया, 701वीं बार सफल हो गया, बिजली का बल्ब खोजा। अब हमें रोज रोज हमें खोजने की जरूरत नहीं है, जो उसने खोजा था उसका हम उपयोग कर ले, खत्म। विज्ञान की जो खोज होती है उसके लिए दूसरे को कुछ करने की जरूरत नहीं पड़ती, मगर धर्म के लिए जो महावीर भगवान ने खोजा है वो मेरे काम नहीं आएगा, मुझे स्वयं को खोज करनी होगी। जो परम कृपालु देव ने खोजा है वह मेरे काम में नहीं आएगा, मुझे स्वयं को खोज करनी होगी। प्रत्येक जीव को स्वयं को खोज करनी होती है। हे मुनिवर राम सिंह, मैं किस संप्रदाय में, किस ग्रंथि में बंधा हुआ था, मरने से पहले मैं उस स्थिति तक पहुंचूं कि यहां मुझे कोई भेदभाव न दिखाई दे, मुझे यहां पर कोई संप्रदाय न दिखाई दे। इसलिए ज्ञानी को सभी शास्त्रों के अर्थ नहीं मालूम। ज्ञानी सभी शास्त्रों के अर्थ जानते हो न जानते हो कुछ जरूरी नहीं है कि उनकी गाथा उनको कंठस्थ हो, उसके श्लोक उनको कंठस्थ हो, मगर अभिप्राय समझ लेते हैं, क्योंकि नई उनके अंतर में आ गए। वो श्रुत ज्ञान का अंश है ना। शास्त्रों का कथन करने की पद्धति जो स्यादवाद है उसे वे समझ चुके हैं। इसलिए ज्ञानी के पास में वह कला है, जो भी वाक्य होगा उसका भाव वो किस तरह से लेना है वो घटित कर लेंगे। हम सभी मुनिवर रामसिंह के इस सिद्ध स्वरूप का चिंतन करें। हे मुनिवर रामसिंह, राम सिंह है, ये सिंह की तरह जो विचरण करते हो ने, वे ही ये सब लिख सकते हैं। जितना उल्लास और जितना भाव आता है ना, आज तक किसी भी शास्त्र में ऐसा भाव नहीं आया था हो ज्ञान दीपक जैसा मुनिवर राम सिंह। और तुमने भी तो बहुत सा पढ़ा होगा ना आज तक। इसमें जिस तरह से सटीक स्पष्ट, थोड़ा भी इधर उधर नहीं, और ये किसके हाथ में जाएगा, इसको कौन पढ़ेगा, इसका क्या परिणाम आएगा, कुछ भी लेना देना नहीं। बस लोग निरूपणा करते हैं निर्भय होकर के कि मरना है तो एक बार ने बस कर निरूपणा।
आपको भी लोग कहेंगे, क्योंकि तू भी इसी का प्रचार करेगा। लोग कहेंगे क्या तेरे में भी ऐसी निर्भयता आ गई है कि मरना है तो एक बार मगर सत्य की निरूपणा करूंगा। तो कहना नहीं, मैं ऐसा निर्भय नहीं हूं कि मरना है तो एक बार, मैं तो ऐसा निर्भय हूं कि मरना ही नहीं है एक भी बार मुझे। ऐसा ध्रुव तत्व मैं हूं और निरूपणा होती है, निरूपणा होती है। किसी के सामने मुंह पे कहने मत जाना, वरना विरोध होगा, वरना राग द्वेष होगा। ये तो अकेले कोने में, अकेले में बैठ करके तुझे बताया है, ये सीक्रेट है। इसलिए तो ये Zoom का जो सेशन है वो पब्लिक नहीं है, प्राइवेट है, उसमें ये बात कही जा सकती है। प्राइवेट सेशन है ये, और प्राइवेट सेशन होता है उसका ही password होता है। इसलिए तो आज तुमको password भेजा, 142 password एंटर करो। जिसके पास में password होगा वो उसी को ही ये सत्संग का लाभ मिलेगा। जो स्वयं सिद्ध है, ये स्वयं सिद्ध शब्द भी है ना, ये विश्व स्वयं सिद्ध है और मैं स्वयं सिद्ध हूं। जिन्होंने भी, जिन्होंने भी ये संप्रदाय का भेद खड़ा किया है अज्ञानता से, अहंकार से, ऐसे पापियों का क्या होगा, क्या होगा? नहीं भगवान, जिन्होंने भी किया, ये कौन थे मालूम है? हो सकता है हम ही भूतकाल में वहां से मर करके यहाँ पैदा हुए हो, क्योंकि हमने भी भूतकाल में न जाने कितनी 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 वृत्ति और प्रवृत्तियों से अधर्म का पोषण किया है। इसलिए किसी के प्रति हीनता का भाव नहीं लाना है। बस मुझे भोजन मिल गया है, मैं अपना पेट भर लूं। प्रयोग करते हैं।
कुछ घंटे तक इस प्रकार के प्रयोग करना। आज रात्रि में तो 10 बजे, आज अष्टमी का दिन है ना, अष्टमी है ना आज, तो आज रात्रि में 10 बजे जैसा हमने भाव भाया है कि हर महीने की दोनों अष्टमी और दोनों चतुर्दशी में कम से कम 4 बार तो हम रात्रि में ध्यान का प्रयोग करेंगे। तो आज रात्रि में अपन 10 बजे मिलेंगे, तो तब तक इस प्रकार का अभ्यास हम करेंगे। मैं पुराण को नीचे नहीं रखता हूँ, उसे ऊंचे आसन पर बिठाता हूँ। पुराण को विष्ठा में नहीं रखता हूँ, उसे ऊंचे आसन पर रखता हूँ। तो मैं भी तो एक चैतन्य पुराण हूँ। ये देह के कीचड़ में क्यों हूँ? देह के कीचड़ में होने पर भी ये पुराण पर कोई दाग नहीं लगा। पूरी तरह से इसका भाव अब ग्रहण कर। पुराण पर कोई दाग नहीं लगा। पुराण माने ज्ञान, ज्ञान, ज्ञान। ज्ञान की पर्याय नहीं हो, ज्ञान की पर्याय नहीं, क्योंकि वो नहीं है। ज्ञान की पर्याय के पीछे जो टिका हुआ है वह पुराना है, जो पर्याय के पीछे है। तो कैसे देखें कि ये जो ज्ञान की पर्याय है, जानना, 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 उसमें दो भेद है। एक तो इस ज्ञेय का प्रतिबिंब दूसरे ज्ञेय का प्रतिबिंब तीसरे ज्ञेय का प्रतिबिंब, ऐसा। तो ज्ञान की पर्याय में ये जो प्रत्येक पर्याय में ये नए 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 ज्ञेय जो प्रतिबिंबित होते हैं, इंद्रियों को बीच में नहीं लाना हो। कैसे कि जैसे मेरी आंख अभी खुली है, आंख खुली है और आंखों से मुझे यहाँ पर फूल दिखाई दे रहा है और मैं फूल की ओर गया। ये दोनों का भेद समझना सूक्ष्म कि आंखों से मुझे फूल दिखाई देता है और मैं फूल की ओर गया और मेरे पैर में कांटा चुभ गया, तो ये दो बात हुई।
दो बात क्या हुई कि एक तो ये कि चक्षु इंद्रिय के निमित्त से फूल का ज्ञान हो रहा था और स्पर्शन इंद्रिय के निमित्त से कांटा चुभा उसका ज्ञान हुआ। ये दोनों ज्ञान की पर्याय में निमित्त अलग-अलग इंद्रिय बनी ना, एक में बनी चक्षु इंद्रिय और एक में स्पर्शन इंद्रिय। तो जब ये कहे कि इंद्रियों को जोड़े बिना मात्र ज्ञान की जानना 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 जानना, ऐसा ही परिणमन दे, उस परिणमन में, उस परिणमन में मात्र उसका ही, उसका ही, उसका ही रूप देखना, बिना किसी विकल्प के, मात्र अनुभव। जैसे ये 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 अभ्यास भगवान होता है हो, जैसे ऐसे प्यास लगी हो तो जब पानी ऐसे ही पिएगा तो नल के पास में ऐसे हाथ रखा न, तो नल लोहे का है, सोने का है, कोई विकल्प नहीं, या पानी नल में से आ रहा है ये भी विकल्प नहीं। और अंजुली यहाँ पर हाथ ऐसा रखा है, उसमें पानी भरा, वो हाथ जो है वो गोरा है या काला है, कोई विकल्प नहीं। जैसे ही वहां पर अपना मुंह लगाया और जो गला सूख रहा था, मुंह सूख रहा था, और जो उस समय हाश हाश, वो जो छूते ही जो अनुभूति है, ऐसे ही वो नल नहीं देखा ने, नल को, नल को छूता हुआ वह पानी निकला कि नहीं निकला, मगर कितना गौण था, बिल्कुल एक और रख दिया था। तो ऐसे ही तो ज्ञान को अनुभव कर भगवान कि इंद्रियों के साथ में मिले बिना जो भी ज्ञेय को जानना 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 जानना, ये फ्लो बह रहा है, ये जानने का फ्लो है। वहां क्या है, पानी जो है वो नल में से बाहर निकला, ऐसा उसका फ्लो है। वो क्या हुआ, टंकी में से बाहर निकल गया, मगर ये ज्ञान है वो इंद्रियों में से यहाँ से बाहर निकल करके कहीं फूल के अंदर नहीं घुस गया या फिर कांटे में नहीं गया। ज्ञान का बहना कैसा है कि वो अंदर में अंदर में रह करके ही चेंज हुआ है। पानी में मूवमेंट है और ज्ञान में चेंजेस है, ये बात अंतर है। मूवमेंट, गुड़ दुकान से घर आया, ये मूवमेंट है, और गुड़ मीठे से खट्टा हुआ, ये चेंजेस है।
ऐसा स्वरूप है। तो जैसे वो पानी बहता है, वो तो परिणमन बताने के लिए पानी का दृष्टांत दिया कि पानी जो बहता है उसमें वो बहने का भाव भी नहीं आता हो, नल का भाव भी नहीं आता और पानी बह रहा है ऐसा भाव भी नहीं आता। मात्र अनुभव, अनुभव पानी का। और उस समय आंख वहां जीभ को देखने जाती है, कुछ भी नहीं। उस समय आंख वो जीभ को पानी का टचिंग हुआ उसको देखने जाती है, कुछ भी नहीं, वहां अनुभव। ऐसे ही बाकी किसी भी इंद्रिय और विकल्प के बिना मात्र ज्ञान में ज्ञान की अनुभूति, ज्ञान में ज्ञान की अनुभूति, जीभ में पानी की अनुभूति, यहाँ ज्ञान में ज्ञान की अनुभूति, तो इंद्रिया वहां नहीं है। ओ ओ ओ ओ ओ ओ ओ ओ, ऐसा ये है भगवान, ऐसा ये स्वरूप है भगवान। कितना सूक्ष्म भाव है इसका कि इंद्रिया उसमें है ही नहीं और ज्ञान का ही परिणमन है, पूरा परिणमन हो। इसमें थोड़ा थोड़ा लोहे के एटम को लेकर के मिक्स होता होकर पानी आए हो सकता है, थोड़ा लोहा सड़ गया हो कि उस पानी के साथ में आ जाए, पानी थोड़ा लोहे वाला हो जाए, मिक्स हो जाए। ये ज्ञान में तो उतना भी मिक्सिंग नहीं है। ऐसा जो निर्मल ज्ञान जानना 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 जानना, ऐसी दशा है भगवान। हे चैतन्य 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 परमात्मा, ये प्रयोग करना। आज इसी के ऊपर थोड़ा हम विस्तार में जाएंगे कि देह के इंद्रियों के परमाणु को छुए बिना ये ज्ञान परिणमित होता है और अनुभव में भी आ रहा है, अनुभव में आ रहा है। ओ हो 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 हो, अनुभव में आ रहा है। ये भी तेरे को समझाने के लिए भगवान ये कहता हूँ, दुनिया में तो इतना भी नहीं कहना। दुनिया कहे तो ज्ञानी है कि नहीं मैं महामूर्ख हूँ, दुनिया कहे बहुत धर्मात्मा है, मेरे से बड़ा कोई पापी नहीं। क्योंकि झंझट में सिद्ध करने तू क्या जाएगा, सिद्ध करने जाएगा। अब कोई व्यक्ति उसको कहे कि तुझे ये जो ठंडे पानी का जो अनुभव हुआ उसे सिद्ध करके बता दे, जिसने नहीं पिया होगा ना वो सिद्ध करने जाएगा कि कैसे भी करके उसके सामने प्रूव कर दूं, सिद्ध कर दूं। यहाँ कहते हैं कि जो स्वयं सिद्ध है वो सिद्ध करने क्या जाएगा भगवान। ओ हो हो हो, ओ हो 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 हो, सोना है वो सोने को कसौटी पर सिद्ध करता है। कौन? सुनार। मगर सुनार कसौटी पर सिद्ध करता है ना, घिस घिस करके ऐसे वो कसौटी पर कस करके फिर वो सिद्ध करता है ये सोना है या नहीं। मगर सोना है वो तो सुनार ने सिद्ध किया न, सोने ने अपने को कहाँ सिद्ध किया? वो तो है, वो स्वयं सिद्ध है। ऐसा परमात्मा तत्व मैं हूं, तुझे आत्मा की खोज नहीं करनी है, तू आत्मा है। ऐसा जोर है। तू सुनार मत बन, तू सोना है भगवान, तू सोना है, तू सुनार नहीं है जो पत्थर लेकर के कसौटी करे। ओ हो हो हो, हे विरले ज्ञान दीपक भगवान, ये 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 रहस्य ज्ञान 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 ज्ञान, ये ज्ञान स्वयं ही। ओ हो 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 हो, हाँ हाँ हाँ, कोई अंदर में ज्ञान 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 ज्ञान, उस ज्ञान में क्या? हो हो हो, ऐसा हो, जहां जहां ऐसा प्रयोग कर, अभ्यास कर, तो इसी इसी मस्ती में ही, क्योंकि अंतर में ये इंद्रियों में वो ज्ञान गया नहीं, और इंद्रियों में ज्ञान गया नहीं हो, देखा ने तो जानने रूप परिणमन हुआ, तो इंद्रियों में ज्ञान गया नहीं, तो ओ हजार की नोट का बंडल, हजार क्या पाँच सौ की नोट का बंडल, दो हजार की नोट का बंडल, जो आती है नोट, वो बंडल जो नोट का है उसको देखा कि अरे मेरे पास में धन आ गया, मेरे पास में धन आ गया। सम्यक दृष्टि ज्ञानी को आंख में से वो ज्ञान धन में नहीं गया ऐसा दिखता है। हाँ, दिखता है माने अंतर में वो प्रतीति और अनुभूति है कि आंख में से ज्ञान धन में नहीं गया, क्योंकि आंख के परमाणु में परिणमित नहीं हुआ। ये पानी लोहे के साथ में मिक्स नहीं हुआ, नल माने लोहे का, मेटल का कोई भी, और इसी की अंतर में अनुभूति, तो उस पानी को बहता नहीं, पानी बहना रुक जाए क्योंकि मैं पी रहा हूं। अरे तू पीता रहे वो बहता रहे, तू पीता रहे वो बहता रहे, उसे रोकता काई को है? सिर्फ विकल्प छोड़ दे कि वो नल में से आया है और बह रहा है, तू पी बस। तू विकल्प छोड़ दे कि इंद्रियों से ज्ञान होता है और निरंतर पलटता है, ये विकल्प छोड़ दे तो ज्ञान स्वरूप है, है नहीं हूं। ये प्रयोग करना। ओ हो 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 हो, करोगे ऐसा प्रयोग, प्रयोग करना तो प्राप्ति होगी भगवान। वो होगी किसको होगी? तेरे को नहीं, सुनार को, क्योंकि तू सोना है।
आप ज्ञान दीपकों को, चैतन्य परमात्माओं को, आपने जो सुना, आज जो स्वरूप सुना, इसमें आप थोड़ी सी बुद्धि का उपयोग करके विचार करना यदि हो तो, तो समझ में आएगा कि मैं ही सिद्ध हूँ, मैं ही पुराण हूँ, और जो स्वयं में समा जाए वही सिद्ध है। आप परमात्माओं को प्रणाम। चैतन्य चैतन्य चैतन्य।
अहो अहो श्री सदगुरु करुणा सिंधु अपार, इस पामर पर प्रभु किया अहो अहो उपकार, अहो अहो उपकार। देह सहित जिनकी दशा वर्ते देहातीत, उन ज्ञानी के चरण में हो वंदन अगणित, हो वंदन अगणित, हो वंदन अगणित, हो वंदन अगणित।